नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास Vivo V23 है या फिर 3 Pro है या फिर 20 Pro है, आप किस तरह से फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हो, फ़ॉन्ट सेटिंग बताने वाला हूं, वो भी बिल्कुल फ्री। तो सबसे पहले आप मोबाइल के सेटिंग में चले जाओगे। अब सेटिंग पे आप चाहो तो ऐसे स्क्रॉल करके आप स्क्रीन से भी जा सकते हो। सेटिंग पे टैप करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आपको लॉक स्क्रीन वॉलपेपर का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर चले जाना। इस पर जाने के बाद आपको यहाँ पे यहाँ पे आपको थीम या फिर वॉलपेपर पे क्लिक करके डायरेक्टली चले जाना है फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन में, या फिर आप चाहो तो आप यहाँ पे डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे जा करके आप ऐसे फ़ॉन्ट स्टाइल पे जा सकते हो। अब फ़ॉन्ट स्टाइल पे आप टाइप कर लोगे, यहाँ पे आपको दो फ़ॉन्ट मिलता है, आप देख सकते हो ये दो फ़ॉन्ट होते हैं जो डिफ़ॉल्ट होते हैं। आप डाउनलोड मोड पे टैप कर लेना। अब यहाँ पे बहुत सारे फ़ॉन्ट आपको मिल जाते हैं, लेकिन किसी फ़ॉन्ट पे जब आप टैप करोगे तो यहाँ पे जो फ़ॉन्ट होते हैं वो आपको परचेज करने पड़ते हैं। तो फ्री वाला फ़ॉन्ट कैसे कर सकते हो? अगर डाउनलोडेड फ़ॉन्ट है तो आप मी पे जाओगे तो यहाँ पे लोकल फ़ॉन्ट में भी आपको दो ही फ़ॉन्ट मिलते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि डाउनलोड मोड पे जब जाते हो तो आपको यहाँ पे फ़ॉन्ट वाले सेक्शन पे आपका टैप होना चाहिए, तो आप ऐसे टैप करोगे। अब यहाँ पे ना आप देख सकते हो कि आपको सजेशन दिया जा रहा है I A E K I E, okay, आई की। तो इस तरह के और भी बहुत सारे कीवर्ड्स होते हैं जो कि मैं कमेंट में पिन कर दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप इस तरह के कीवर्ड्स को ना आपको यहाँ पे लिख लेना है। मैं आपको पास से दिखा देता हूँ, ये वाला लिख लेना है। अब देख सकते हो कि इसमें बहुत सारे आपको फ़ॉन्ट मिल जाते हैं। अब आप ऐसे फ़ॉन्ट को देख लो टाइप करके, और ये देखो फ़ॉन्ट कुछ इस टाइप का दिखेगा। अगर पसंद आ रहा है तो आप नॉर्मली डाउनलोड कर लो, ठीक है, और अप्लाई भी आप यहीं से कर सकते हो। बाकी यहाँ पे मैं बैक कर देता हूँ एक बार इसको, और अगर मान के चलो मुझे दूसरा कोई फ़ोन पसंद आ रहा है, जैसे कि मुझे ये वाला फ़ोन पसंद आ रहा है, ठीक है, आप देख लो ये वाला, तो ये पसंद आ रहा है तो ये मैंने डाउनलोड कर लिया, अप्लाई भी कर दूंगा। और मान के चलो कि यहाँ पे और भी फ़ॉन्ट चाहिए तो जो भी फ़ॉन्ट आपको फ्री मिल रहा है ना उसका यूज़र है, तो उस यूज़र के नाम से सर्च करोगे तो फ्री फ़ॉन्ट ऑल और भी डाल चुका होगा तो वो आपको दिख जाएगा। या फिर सजेशन में कुछ फ़ॉन्ट मिलते हैं तो उस पर भी आप टाइप करके देख लेना, क्योंकि सजेशन में अक्सर फ्री वाले ही सजेस्ट किए जाते हैं, जैसा फ़ॉन्ट होता है वैसा, ठीक है। तो अब सपोज करो कि मुझे फ़ॉन्ट चेंज करना है, तो ये वाला फ़ॉन्ट सपोज करो मुझे लगाना है, तो ये फ़ॉन्ट पर जाऊँगा और इसे डाउनलोड पर क्लिक कर लूँगा और अप्लाई कर लूँगा डायरेक्टली। तो मेरा फ़ॉन्ट यहाँ पर अप्लाइड हो जाएगा हर जगह पर। और मैं आपको दिखा दूं तो यहाँ पे फ़ॉन्ट मेरा अप्लाइड हो चुका है, आप देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे एक चीज़ और आपको बता दूं कि अब यहाँ पे मान के चलो कि आपको वापस से डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट यानी कि जो आपका ओरिजिनल फ़ॉन्ट था वो वाला आपको सेट करना है, तो आपको सेटिंग पे चले जाना है और डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे जा करके आपको फ़ॉन्ट स्टाइल पे जाना है और यहाँ पे जाओगे तो जितने भी डाउनलोडेड फ़ॉन्ट होंगे वो सारे आपके दिख जाते हैं। अगर कोई फ़ॉन्ट डिलीट करना है सपोज करो तो ऐसे टाइप करके ऐसे डिलीट कर दोगे, ओके। और अगर डिफ़ॉल्ट करना है तो ऐसे डिफ़ॉल्ट कर लोगे। और किसी भी फ़ॉन्ट को जब आप सेट करते हो और आपको लगता है कि हाँ यार ये फ़ॉन्ट तो हमने सेट तो कर लिया लेकिन इस फ़ॉन्ट में मज़ा नहीं आ रहा है, यानी कि ये जो फ़ॉन्ट है ये थोड़ा सा साइज इसका बड़ा होना चाहिए था, तो आप फ़ॉन्ट सेट करने के बाद बैक जा करके सेटिंग में ही डिस्प्ले में ही फ़ॉन्ट साइज़ का एक ऑप्शन होता है, तो यहाँ से आप फ़ॉन्ट के साइज़ को इंक्रीज भी कर सकते हो, ओके। वैसे ये डिफ़ॉल्ट है। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।